नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस खास वीडियो में, जहां हम बात करेंगे नौकिया की धमा के दारवापसी की. वो ब्रांड जिसने एक दौर में मोबाइल इंडस्ट्री पर राज किया, अब फिर से चर्चा में है. क्या नौकिया अपने पुराने दिनों की यादें ताजा कर रहा है? चलिए, इस सफर को शुरू करते हैं. 90 के दशक और 2000 के शुरुवाती सालों में, नौकिया का नाम हर किसी की जुबाँ पर था. नौकिया 3310 और नौकिया N95 जैसे आइकॉनिक मॉडल्स ने इसे सबसे भरोसे मंद ब्रांड बना दिया था. लेकिन स्मार्टफोन क्रांती के साथ नौकिया पीछे छूट गया. अब नोकिया ने नई रणनीतियों के साथ मार्केट में कदम रखा है. उनका फोकस है टिकाउपन, दमदार बैटरी और सस्ती कीमतों पर बेहतरीन फीचर्स. नए मॉडल्स जैसे नौकिया G60 5G और नोकिया XR21 ने टेकनॉलोजी के साथ पुराने भरोसे का मेल किया है. नोकिया के नए स्मार्ट फोन्स में आपको मिलेंगे, ये शानदार फीचर्स 5G कनेक्टिविटी, लंबी बैटरी लाइफ, बहतरीन कैमरा क्वालिटी, सस्टेनेबल और मजबूत डिजाइन और सबसे खास बात, ये सभी किफायती दामों पर उपलब्ध हैं. नोकिया की मार्केटिंग इस बार बेहत स्मार्ट है. उनके कैम्पेन ट्रस्ट अगैन ने लोगों के बीच भरोसा बढ़ाया है. ग्राहकों का कहना है कि नोकिया के फोन्स में एक बार फिर वो पुरानी बात देखने को मिल रही है. अब सवाल ये है कि क्या नोकिया स्मार् वापसी की शुरुआत. क्या आप भी नोकिया के फोन्स खरीदने के लिए उतसाहित हैं? नीचे कमेंट सेक्षन में हमें बताएं. और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, तो इसे लाइक और शेयर करना न भूले. हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आप हमारी अगली अपडेट मिस न करें. मिलते हैं अगले वीडियो में. तब तक के लिए धन्यवाद.